मानवीनी भवाई लेखत पंदलाल पटेल पंदलाल पटेल नी ओलक एक नबल कथाकार तरीके नीशे अने एमा मानवीनी भवाई अने मलेला जीम आ बेन अवर कथाओ तो एमने गुद्रादे शाहित्यमा अमर बनावी दिधा मानवीनी भवाई ने लईने तो एमने ओगनी सोने पंच्याशीमा ग्र्यानपिर्स एवड पंदलाल पटेल बुख्ती या भुंडी भीक जे मानवीनी भवाई नबल कथा माथी आ लिधेलू प्रक्राण छप्पनिया कालनू भण्णन करतु आ फ्रक्राण आजे आपणे ये छप्पनिया काल सुदीं ये लोगोनी परिस्तिती ये जेते समय हतो एनू भण्णन ये शुन्दर रिते थायू छे। ये पेला पन्नालाल विशे थोडिक वाद करी लए तो पन्नालाल पटेल ये गुजरात नू गवरवशे। सहित्य सुरुष्टी नो चमत काल शें। बव उच्छू भणेला अने अ सहित्तिक परिस्तितीमा उचरेला पण एमनामा नैसर्गीक प्रतिवा अने उमाशंकर जोशी जेवा मित्रों ना सयोग थी मिक्षेला सर्जब छें। गुजराती भाषाना समर्थ वार्ताकार नवलकथाकार अने विशेशत प्रादेशीक वार्ताकार छें। एमने गुजरात ना ग्राम जीवन ना तलपदा रंभुने अभिवेक्ट करीं। गुजराती जानपदी नवलकथा मां वह मोटू स्थान प्राप्त करीं। यहमनी मानवीनी भवाई नवलकथा यहने ग्ण्यानपेश एवड मलेव अने सर्वोच सिद्धी हमने मेडवीं। अंगरेजी चार चौपडी भणेलो महनांस। बोले तो एक्याक्याक देशी सब्दो आवी जाए एवो वेक्ति पंदालाल पटेल। यहमनों हाल राजस्थान मां जे घाम आवे लुशेव। मांडली घाम यहमनों जन्मत हयो। अने आजे एक श्रिष्ट नवल कथाका तरिके गुद्रादी साहित्ते मां यहमनों नाम छे। यहवा अने मानवीनी भवाई महा नवल यहमनी उप्तम कुरती शे। यहवा बंदालाल पटेलनों भुख्थी यह बुंडी भीक यह प्रक्राण आजे आपने जोवुँँछे। शप्पन यहां काड़ने लोको एक वो जोयोशे शहन करेऊशे। अने केटलों कपरों काड़ हतो यहां प्रक्राणती आपने जहनवा मुण शे। आपने आस्थी सम्वंत शप्पनी हो काड़ने ओग्णी सोने सप्पन समवत इस्विशनने यह ओग्णी सोने शप्पननों काड़ अनि यह समयना लोको जे घाम छोडी छोडी ने विजा घाम माटे रोटलाना कटका माटे पाणी ए तरस छिपाव माटे द्वाडी द्वाडी ने जहाए शे अनि पोतानों घाम पन छोडी दिदू शे इवा लोकोनी भेदना आईया अभ्याप्त थविशे काल केटलों दुश्कर होई शे यह पन तमने जानवा मां बढ़ शे मित्रोवीजी वाद यह छे के गुजराती फिल्म मां उपेंद्र त्रिवेदी नुँ नाम बहु मोट्रू शे बहु मोटा घजाना कलाकार यहमनों अवसान थायूँशे प्रणतु एक इवा कलाकार अने पोते पन जाने कोई सर्जय खोयवा सहित्य रशिक व्याक्ति यह उपेंद्र त्रिवेदी आ नवल कथा मा थी फिल्म नी आखी जे पट कथा लखवानी होए लखी अने मानुवीनी भवाई फिल्म लग एमने उतारी यह पोते पन यहना मुख्य कलाकाराता यहने यहने पात्र भजूईू कालू अने राजू मुख्य पात्रों शेया हमां अने यह फिल्म में इटली उत्तम कख्षानी बनीं के अवर्ट पन मलें आजे मानुवीनी भवाई नवल कथा न वांची अने मात्र त्रण कल्लाक अडी कल्लाक नी फिल्म जोई है तो पन आपने खबर पड़ी जाए आपने यह समझाय के सपनियों काल बुल्वानों नहीं बुल्वाथी श्यों पन एक जे काल जिने सहन कर्यों यह सपनिया काल नो क्यारे न भुली शकाए इटली यानी भेंग करता आती इतलो भेंग करतों यह आपने तरत समझाय यह भुक्ति या बुंडी बिक्षिये प्रक्राण वो सरश्थे मानवीनी भवाई माथिया प्रक्रण लिदू शेले मानवीनी भवाई वीशे थोड़क परीचे मेड़ो जरूर इशे मारी तो भला मणे शे क्या फिल्मने तमें बेकल्लाक अटीकल्लाक ने जे होए गुजरादे फिल्मन जो शो तमने तरत खबर पर शे कि आजे जुना मा अवा मुर्शे नवल कथा बन चायतो भधारे साल अने जो आये तो ये पन आपने समझावी जये इस ए नवल कथा मानवीनी भवाई इस शू छे तो अहीं लख्यू जे के मानवीनी भवाई ए सर्जन लिखक नी सर्जन याक्रानी पराकाश्टा चे उन्दत प्रेम कथा अन अने तल पदा जिवन नों वर्णन करती कथा चपन्या दुकाळ नी करून ता एमा जीवी जता राजवने कालूना जिवन नी सुक्स्म प्रितिनी कथा अने अन्ते राजू जे कालू निम बचावी ले से ये पन प्रेमनी पराकाश्टा चे तो ये अखी कथा जानमी होए तम्हारे तो आँ वर्ताने वांच्वीच पड़े अत्पादों फिल्म ने जोवी पड़े अई या मात्र आपड़े बुख्ती यह भुंडी विक यह प्रक्राण मुख्यू शे यह तो तमने यह फिल्म जोवा के वांच्वां माते नवलकता ने तमने प्रिणा जरूर सरुवात करिए कि आशाहती के बार-बार मासनों गयलों मेह जेठना पाचला पंदरों मेधा जरूर आवशे वर्षाद पड़ियो नहीं इटले दुकाल पड़ियो खेड़ू दवर्ख शे गामड़ू शे पन कौन जाने के मेग राजा तो उंगी गया कि पची एमने पाणी खुट्या कि वलती वक्ते वाटों लामी पड़ी दिशी सब्दों चे तर्पदा मेग राजा वो बार-मार मि पूर करया होई पाणी ना नदीनी नेहरो आवती होई एकले अपने पाणी नी घरत रहती नती यहूँ थी गियूशे पाणी ने बेफाम दुरूपयोग करिये शे प्रांके पाणी पुषकल मड़े शे और पाणी नी किम्मत समझाती नती यानों मुल्ले गणूँ शे धर मर्दा बाढ़वा वाडविया कोई नहीं हुए मौत्नों वर्साद वर्ष्यों क्या बाढ़वा ने क्या डाटवा पचिक कारण का सुतक ने सराववा ने तो भास्तच क्या रही मैं यहां सब्द लख्योशे का मरण पाच्छल होऊं जे लोका चार्मों आपने राखिये ब्यात्रण दीवस पचियाने काण के वाए दीशी भाष्या में परसी सुतक मरण के जन्म थायो होए तो अपने आपर छे थोड़ा दीवस रांखिये शी यहने सुतक के वाए तो आब अधार मों तो प्रशें परसी सराववा नी जी आपने बार दीवस बदी विदियो करि परसी सरावा माठे नदी की नारे जी आब तो क्या करवान कोई नी पासे समय चे पैशोई क्यां शी जीवबाना फाफासे स्वास स्वासनी गणत्री थाई रहे इचे को आने केटलो स्वास मढशे आवी कपरी काल खतर्नाक परिश्वीरी प्यादार दी यह मतनो वर्साद परिशी रहे उसे बदी जी गये मर्दात मर्दा आशे केवी सर्वात्माद आके शपनियों काल केटलों भैंकर अशे केटली परिशिदी विकट अशे के जोगा मारे शें पाचड रहला तो संबंदी ने आगल कर्यानी रहत जनुबवता आता खुश्थता आता गणता रहाने देखवा न दाजवा अरे कालू सर्खाने तो अदेखाई जावती हती रनसोड भाई ने संकर्दा छुटे आ दुखमा थी ने बुखमा थी अरे ये तो अम्मरिया थे जिए अने रहा आपन कौन जाने क्या लगी करजम आ भुखे टडबडवानुशे हवे रनसोड भाई अने संकर्दा अब ये बात्र आवे रनसोड भाई येना काकानो दिक्रो शें कालू मुख्य पात्र शें राजू येनी पत्नी नथी पने येना सालानी पत्नी शें दयार जिनी तो रनसोड भाई छुटी गया संकर्दा मरी गया आपने के रही गया अशें काल मां थी छुटू ए आने दुख मां थी छुटू ए बव अगत्य नू लागे जैंने आमने चुटे होत तो सारू आ दुख मां थी महत आवे तो सारू येम के वांगे पेलू अना जे खुटियू ने वाणियाने त्योंथी बी नहीं मागुशेट करी ने आने लाब्यामान कोद्राई जिमोर धोतो कचरो ने तो पाछा म्याना धोई धोई ने दम निकडि जा एवा ए राजू काकाजी शासू शासूनात्रा चोक्रा भली ने पोते आम साथ आ चोके शैं स्वभाव्यानौर कालू साथे गमतो नाथी कालूने भली गमती notwend अरहां कालूनी प्रित राजू साथे जिंडि राजुना लकन धेमणा शाळा साथे जिन वली औने परेसी भांबेन ढली नी भावीसे राजू I पण बाहलपण मां राजूनी सगाई काळू साथे ठैने बाहलपण नी प्रित हजी सचवाइए छे पन समाजीक मरियादा समाज नी एना कारणे काळू अनि राजू भिगा थे शकता नाथे करां के रहार कालूना लगन भली साथे था आज आ समाध्ना पंचादिया माना सोए पिथा पटेले इवा कावादावा करीने कालूनों भली साथे भली साथे और राजूनों दयार जी साथे गुठवी नाखियो शे अने बद धत दुखी शे एटले एक बादू संसार्मा पंदूख शे एक बादू मोत्नों वर्साद भर्षी रहो शे कपरो काल शे खावाना फाफा शे अटलों बदों मोटों परिवार लईने कालू गाम छोडीने निकड़ी गयो शे अवे तो कोद्रा एक पूरा थही रहा जे कश्युद चाले यम न मतिने खावा कोई आपे एम नथी इतले दो लेखा के लखिए मुआत्मों वर्साद भर्षी रहो शे अलोबत एक तरप अनाध गड़तू गई तो अबीजी बादू सासू मुआ ने काक को जिये नानकडी बत्री जी ने आगल करी चालता था आगल करी ने चालता था इतले काका जी पन मरी गया दिशासु पॉन मुर्द्तिव भाम्यां मानवी ना जीवन नी भवाई थे लिए भवाई मो मजाख होई को एक नी मजाख थे रही होई एम खुद्रत जाने मानवी साथे मजाख करी रहा हुशे कालू एक बादू खुश थे तो बीची बादू दुखी थे इटलो थे आव अगर कामना जीवे छे ने कामना मरी जाए छे असाड ना आबला चोखा चट डोर डांख ने मानवी विनाना पादर बट पेला खेतरो जोहील्यों दूर दूर नी छिती जो शुदी वादलानू नाम निशान नो तू जैरे चापतो अरे वैशाक जेटना तड़का है आ असाड या ताप अगर तरणा तोलेद लागता हा आवे एटले वर्षाद नी सरुवात थाए अकाश मा वादलो बंधाए प्रकृती वर्षाद नी रहाजुईनी बैठी होई पसु पक्षी खुश थी जाए असाड मैनान वातावन जोईने वातावन पर खुश्णू मा होई मोर नास्ता होई वादलाग विजडी अब दू जुबाव मनें वर्षाद दिमें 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 पग्रव मानतों होई अने एटलो दोधमार पशी भर्षे खेड़ूत खुश हाल थे जहें यहां लेखर चुदी बात करेश है कैसे कि असाड पन जाने वैशाक जेटना तड़का करतों भारे आकरों तपीर होई वैशाक जेटनों तड़को यहना आगर तरना जो लागे शे तरक लाबर वर्षे असाड जो आटलों तपतों होई तो आकरों ताप तो वैशाक जेटम होई असाड वो ना होई पड़े एक ताप हजी घटेओ न थी वैशाक जेट करतों है असाड नो ताप वधारे आकरों शे यह वो लिखक कहे शे जियां वर्षाद आवानी जरूर छे वर्षाद आवो जोईये यह समय आवयो तेमां हजी त वार्ता आईया काल्पनिक छे परन्तु आपने जेते समय नूं इटलों बदों खयाल आपे शें कि आपने तो कल्पना थी भाहनों विशे शें करनके जोयद नथी आवार्ता थी आपने इने समझवानों प्रहतने करवानों खे आवा पन दुशकाल परता हता आप जमी पर आप्रूथ्वी आवा कितला एक कालने समंकरीने बेठी शे असाड नू आबलू चोखुने चाठ क्यारे ना होय पना हिया छे आ तरप डेगडियानू महाजने विचारम पड़ी गयू धन बाड़ा होये मकान उठावे हाता ने धन बाड़ा होये हाना हाना करता गया रे उचु बत्तु धिरता गया तो कोईकने वड़ी सथा आपी आ अंग्रेज सरकार रेल पत्तरा आवे छे ने धान आले शे माटे जाओ त्यां जो जीबू होय तो हवे आड़े गडियू एनू महाजन एकले गामना मोटा मालावाशो मदीरीते प्रतिष्टित होय धन्वान पण होय इजत आवरुवळा होय जे मनों गामना नाव होय मोटू एवो महाजन ये पन हवे विचार करवा माड़े खवेशू था शेयां कांकि दर वर्षे वर्षाद पड़े अने यहना अथारे खेती थाए ने गाम लोको जीवतार पणावे देवो कशू छेज नी इतले कोई के कहयों कांकि योख दे अंगरे जो भारत महाता तो वारता मां अंगरे जो पणावे जो तरेल बेनों जे पाटा नंग खाई शे ए चालू से तमें त्यां जाओ मजूरी मढशे ने जीवी जेशा देगडिया मा रहला मानवी अरे धराई ने खाता आता एवा महाजनों मरवा मढ़या पछी येतो अतिशय तापने रिधेक परदेश मती आवी पहुंचेला देगडिया ना वतनी सुन्दर्जी शेटे कहयों एमे हुए आ भुख्या खेडूतों निशास पड़े अवे सु सुन्दर्जी शेट ये महाजन छे वानियानों दीक्रों शे बहुख धयाळू छे अने खेडूतों माटे हमाच कहेछे ये तो प्रदेश चीया वैसे इटले कहेछे खेडूतों माटे के गाम मारहता महाजनों मरे शे खाई-खाई-खाई-ने मरे शें सुन्ददची शेट क्या में योग ये खेडूतों निसासो पड़े लागे कारण के जिए समय आ खेडूत ने मदद करवानी होरे ये समय ये महाजनों मदद दखी करी महाजन नी भरत छे कि खेडूत ने मदद करें करना क्या महाजनों क्या रे टकी रहे छे खेडूत ज्यारे अनाज पक्वीने महाजनों ने आपशे ए खरीद छे मोटा बंडारों भिगा कर शे यह माँची यह कमा शे और मुर्श्रोत तो खेडूत छे महाजन बनावी राखवानों काम खेडूत करतं होई अनि ऐस खेडूत के ज़ारे घंप्रों क्यावेड़ोद शामें महाजनों नजर न करे खेडूत ना दुख में भागजिदार न बने तो ए महाजनों झिव भानों कोई आधार न थी एकले आई या सुन्दर जी शेटना मुखे पंदालाग पटेल केशे के खेडुतना दिक्राने जो न बचावतों होए तो एक रिते बचवानुँशे आ खेडुतना निशाचा लागाए शे सुन्दर जी शेटनी वाद ध्यांती साबरी वर्चाद नहीं आवे तो आपना जेनी जेनी पाचे धान हाशे ने ए नचे जिववाना ने आवशे तो आना आद आ मानवी एकनू अनेक गणू पक्वी आपपाना शे आपन कई हल भकवाना ओछा शे शुन्दर जी शेट केशे आपने खेटी करवा जवाना शे वर्चाद नहीं आवे तो कोई नहीं जीवे जो वर्चाद आवशे तो आपने बमणू आ लोको आपसे अमने जिवार आ सुन्दर जी शेटनी जे भावना शे शाचा महाजन नी भावना यहां देखाए शे करना के खेडूत ए जगतनों प यहने मज़त करो ने देगडियाना महाजाने कोठार माथी धान काढ़िया आपन कबूल करी किम्मत पन अर्जिद लेदी अलदो बाग गरन धरम मा राक्यो जो के सरू-सरू मा तो धर्मादू खानार बव ओचा निकडियार पन दिवसे दिवसे संक्या बत्ती चाले बुख यहनी टेक होए यहनी प्रतिकण्या चेक ज्त याव्यूत हट लपकर यहनुन स्वाभिमान गर अपनों स्वाभिमान एपनने-पती था. हाथ लाबो करता अठकावे शे पर दिमें दिमें आप पेठ आप पेठ एने मजबूर करे जे ने लाइद माँ भारे उपरे शे अड़्धा पैश्या चुकावाना अना अड़्धा नहीं धान मड़े एम जिवया करे अई या राजू जे काणूने विननती करे जे तमे तो कहता ता कि आ पोठार माँ आपना धान छे ते आपना अच्छे ने तो पछी माजण आले छे ने लेवू जे यहां शरम शानी गणे यहने तो खरीद ने आपना छे एटले तो उल्टानी वधारे शरम आपना धानने तो आपने हात धर्वानो फीख मंगवनी धुवा कालू केवो स्वाविमानी वेख्टी praying to राजू ने पण कईड sketch the writing दान लाओ तो जिवी शकाए ने आपने हात लाबो करवाना बर दान माटे अपने हात आत लाबो करवानौ आत लाबो करता अठकावे खेडुत छेन है जगत आखाने जिवाडे शे जगत ने जिवाडे हैने आजे भीक मागवानों वारो आवे शें आम कालू क्या शें निशासों नाके खोब दुख थाए छेन है पड़ाजुनी विननती आगले बिचारों शुक लो हेडो हेडो एवु बदू घणया मकर उठो नकर मुई नथी जमानी जवुतो जेने तमारा स्वगंचे आ बेद छोक्रों बले बेदा मरी जेता येमना बेद छोक्रों अएटलेके राजुकालूना नथी बाचा पन आ भलीना भाई होए एना भत्रीजा होए एवा ये बा इतले के तमे जो उभा नहीं था उने धान लेवाद हुया नहीं जवु तमारा स्वगंचे आ बेद छोक्रों भले मरी जेता भेगा अपने बदाएं मरी जीएं पर चो तमे नहीं आवाद हुँ क्या रही नहीं जवुएं अन्ने आमा जबावावा आपने नानम शी आमाच सकंते सर्क तरी साथि आवूं कि भलें वाकि हात को नặtेज धरवां हाथ नहीं दरू तक लापने करू तरी साथि लाइद को साथिक्यों थां धन्य से यहनी खांदानी ने खार्थ नहीं कर दे। नधर्ता तमारा वती हुँ धरिश पसी तो खरूने राजू केटलो साच्वेशे कालूने, कालू थाक्यों शें, कालू खोब दुखी शें। अरे घाडी, कालू नी उंडी उत्री गएली आखोमा, बाहर निकडि आवेला जडबना पेला हडका उपर हाचे चेव कई फरी रें। बोल्यों, आ डवर्ड पासेर खिचडी जिवार शें, एम तुमाने शें। अरे बसेर आले तो यह मारू पेट तो नथी भरावानू। ने तुम जाने शेंके वर्षाद आवानू छें, आतो पर्थमी नो पल्लो थवा बैठोचे बुंडी। देशी सब्दो जे साब्रकाठाना, पल्लो एटले प्रलाय। पर्थमी एटले पृत्वी। बुंडी नथी आपना जीवाना के नथी जीवाना माजन। आमोटा मानों सवय नहीं जीवी। त्यारे शुकाम भुंडिया मर्ती गडिये कणबी ना दीकरा पाचे हाद धरावेशे। हुँ खेडुतनों दीकरो तु कणबी, पटेलनों दीकरो। बीमाची कणप्यादा करे एक कणबी। शुकाम हाद धरावेशे। ना, ना, राजु, तु एकली जा, उन्तो नथी जावा। ने थम्दीगे। दूर देखाते पेली दरिद्र नाराणनी लाबी कतारो तरप आशु मिहोनी रडती आखे ताकी रहो। श्त्री पुरूशना ए अर्ध नगना हाड पिंजरोमा पटेल हाताने ब्राह्मान हैता। कोई-कोई वानिया माथी हाता। जैरे ठाकर डानी तो मोटी संक्या हातीं। गाची औने शीपाई हारमा शिल बेड हाता। पने बधाय माँ जाजो भाग तो हतो खेडूत नो ने आ बधाय लेवाता उभाशे लोड़ पासेर खिचडी पना खिचडी ने पकावनार तो खेडूत अगने मोड मालिक तो खेडूत छे। काडुना पग जाने जडाई गया। काड़ु आगल वदिशक तो नाए बगवानने जीवत्थो राकव अशे तो मुखा ना छोड़ाएच। सब्सक्राइब करें मनें बगवाने जीवतों राकोशे ने तो यह राक्षे बाटी में आ महाराथी आ कश्युत थावानों कि नथी यह बुख्ति यह बुंडी भीक यहनों थोड़ोग अमसार तो आपने आवे हो कि राजूं विनन्ति करें यहां चता कालूं भांतों नहीं यहना पग जड़ाया जड़ाई गया अटकी गया थंब बनी गया थे यहांति यह ड़्लू आगल भदी शक्ता हाथी कुली और द्हें को कनी थे आव तोलाख है से सिर्फफ집 यह हूं मारी दान भार्बहुलग करवाने अरे थांटि अ दौड़ पासेर खिच्डी माटे आकको हात लाब हो करवाने नहीं तो मरे भगवाने जीवाल वो शे तो मनेरे जीवालु से अस मीन आये हांत लाबो करवा नती है है मारे कोई ने करगर वोंन नती है पर मारी साथे तो चालो कि मने तमारे भुखे मारी नाक्वीशे तमारा बेच अलावनों विचार करो राजु करगर देधे बेचाना आता कि राजुना दियर थाए इटले के तमारे भरत छे के तमारे नाना छोक्रावने जिवाडवा प्रिशे राजु आमकरी ने नाना बालक ने जेम समझावती होए अमर कालुने समझावी ने साथी लई जाये शे मारे वादे तमे शुकाम मरो लेहडो अने वडी यणे पगो पाड़या कि दुने तक यह थे गो राजु आरे कालुत है यह थे गो आवाद साथी शे मारा वादे मारा हाथे मारा थी तमे शुकाम मरो चालो मुँ आऊँ थे तमारा माटे मुं आतला पो करीज़ बाकी मुं भारार जीव माटे तो नाइच एकालू नूँ शवाभिमान जोवा मलेज़। एकालू ने विनन्ती करीने समझावयो। अने बुख्तिया भुंडी बीक्षे यमा कालुनु पात्रा लेकन केटलू स्वाभिमान छे खार जुवा मले। काने शप्पनिया कालनी कारेंपनी परिस्तित्ती शे यमा डे घडियामा अव्याशी या लोकों टेकी लो जीव शे। कालुनु स्वाण, गुमान ये बद्धूर हवे तहस नहस थाई गयुशे। जे मागू ये कालुना स्वभावमन नथी आवी परिस्तितिमा पण हवे नाना बे बालकोने जिवाळवा माटे कालु तैयार थी जाई शे। अने धान माटे लाइनमा उबोरे शे। आटे किलो कालु जेवो तेवो मानास्त नथी। डोड पासीर खिचडी माटे हाट लंबावानों दिक्कार छे आवतार ने दिक्कार छे आजिवूं येवू ये कहशे यवे। जो जो यानि बस भाराम भार एनू स्वाविमान रोके शे आवो कालु आप नवल कथानू मुख्य पात्र शे आवड़ा प्रकर नूपानू तो याँ सुन्दर जी शेट नूचे पात्र शे एपन याँ प्रवेश्पामीं। कालु दू स्वाविमान राजूनी समझदारी आव धुच याँ जोगाव मड़ेशे पर अन्ते यह वू साविक थाशे अन्य कालु निशासों नाकी ने धरूर बोल्चे अन्ते पात्ना के भुख्ती ये भुल्डी बिक्षे जेने आपने आवे आवता तासमान जोडीशे झाल पुब फछें लगाठी ये जच में हैसा झाल सबकिषे ग्ष तास झाल सबने पक्ली रदान दंग।